तो भाई Deadpool एंड Wolverine में मार्वल वालों की तरफ से हमें बहुत कुछ दिखाया जा रहा है। और जैसे यहाँ सीक्रेट वॉर्स की कॉमिक है, वैसे यहाँ सारे कॉमिक कैरेक्टर्स भी हैं, जैसे Lady Deadpool. और Lady Deadpool के पीछे कई सारे Deadpool वेरिएंट्स हैं। लेकिन मूवी देखने से पहले आपको इन सब का ओरिजिन पता होना चाहिए ताकि आप मूवी में इन्हें जानते हो और ये वीडियो मूवी देखने के बाद भी आपके काम आएगी। तो सबसे पहले Lady Deadpool के बारे में बात करते हैं। तो जैसे Deadpool का नाम वेड विल्सन है, वैसे इसका नाम वांडा विल्सन है। वांडा विल्सन की फर्स्ट अपीयरेंस 2010 में रिलीज हुई कॉमिक मर्क इन अ माउथ के इशू 7 में हुई थी और वांडा अर्थ 3010 से बिलोंग करती थी। दोनों की पावर सेम है, लेकिन इसके यूनिवर्स में कैप्टन अमेरिका बहुत ही इविल था, जो वहाँ जनरल अमेरिका था। और जनरल अमेरिका से लड़ते हुए अचानक वहाँ हमारा वेड विल्सन का Deadpool टेलीपोर्ट हो गया और उसने कैप्टन को डिफीट कर दिया। और बाद में Lady Deadpool ने Deadpool की टीम Deadpool कॉर्प्स को ज्वाइन किया, जो Deadpool वेरिएंट्स की टीम थी। और बाद में वांडा ने अपनी लाइफ सैक्रिफाई कर दी। सेकंड वेरिएंट है ZENPOOL, जो मूवी में अपेयर हो सकता है। तो एक बार कॉमिक्स में स्कारलेट विच अपने पावर से सभी हीरोज और विलन्स की पर्सनैलिटीज को रिवर्स कर देती है। और क्योंकि हम जानते हैं Deadpool का वायलेंट नेचर, तो वो एक शांत से मॉन्क में कन्वर्ट हो जाता है। इसे वेपन्स को यूज करना पसंद नहीं है, ना ही किसी तरह का वायलेंस। ये वेजिटेरियन है और मार्शल आर्ट्स करना पसंद करता है। ये सिर्फ क्रिमिनल्स को रोकता है और उन्हें लाइफ का लेसन सिखाता है। थर्ड वेरिएंट है Deadpool 2099, जो Deadpool की बेटी है।
हम पक्का अपनी बेटी का नाम जिगना रखेंगे।
नहीं, ये जिगना नहीं है, ये वेड और अंडरवर्ल्ड की क्वीन शिकला की बेटी है। नहीं, मजाक नहीं है, उसका नाम सच में शिकला है और इसका नाम वांडा विल्सन है। शिकला और वेड ने एक दूसरे को वांडा के पैदा होने से पहले ही छोड़ दिया था और वेड से शिकला ने अपनी बेटी के बारे में कभी बात ही नहीं की थी। वेड को अचानक से वांडा तब मिली जब उसकी माँ गायब हो गई, लेकिन इसके बाद वांडा ने अपने बाप को किडनैप कर कर टॉर्चर किया ताकि वो उसकी माँ के बारे में उसे कुछ बताए। वांडा में भी सेम हीलिंग फैक्टर वाली powers हैं। फोर्थ वेरिएंट है KIDPOOL, जो अर्थ 10330 से है। ये छोटा वेड विल्सन जेवियर स्कूल में रहता था और ये और स्कॉट समर्स दोनों ही बच्चे थे। और फिर छोटा स्कॉट KIDPOOL को जीन और लोगन को जैसे भी कर कर बस अलग करने के लिए बीस डॉलर देता है और KIDPOOL टेबल पर चढ़कर बहुत शरारतें करता है, जिसकी वजह से सभी उस पर गुस्सा करते हैं। और तभी 616 का Deadpool KIDPOOL को multiverse बचाने के लिए लेने आ जाता है और Deadpool कॉर्प्स का मेंबर बना देता है। फिफ्थ वेरिएंट है Deadpool किड, जो एक काउबॉय है और ये काउबॉय एक रॉबरी के लिए वांटेड था, जिसके पीछे शेरिफ फ्यूरी पड़ा हुआ है और बाद में ये इविल Deadpool टीम का मेंबर बन गया था। सिक्स्थ वेरिएंट है हेडपुल, जो मार्वल ज़ॉम्बीज वाली स्टोरी लाइन की वजह से एग्जिस्टेंस में आया। तो अगर आप मार्वल ज़ॉम्बीज की स्टोरी जानते हो तो आपको पता होगा कि सभी ज़ॉम्बी superhero गैलेक्टस को खाने के बाद कॉस्मिक powers लेकर स्पेस में अलग अलग प्लैनेट्स के लोगों को खाने चले जाते हैं। और जब ज़ॉम्बीज बन चुके हीरोज अर्थ पर नहीं थे तो उनके पीछे से ज़ॉम्बी किंगपिन ने एक नई इलीगल कामों की एम्पायर तैयार कर ली थी, जहां वो ज़ॉम्बी वायरस को फैलाने का काम कर रहा था। और वो इस काम के लिए ज़ॉम्बी बने हुए Deadpool को हायर करता है और उसे अर्थ 616 में भेज देता है। और वो वहाँ कुछ बहुत बुरा करने वाला था, लेकिन तभी वो एक इंडस्ट्रियल फैन में आ जाता है और उसकी बॉडी डिस्ट्रॉय हो जाती है, जो सब एगथा ऑल अलोंग में दिखने वाली विच जेनिफर केल अपने मैजिक से करती है और उस अटैक की वजह से ज़ॉम्बी वेड विल्सन अपनी बॉडी को खो देता है और उसका सिर ही बचता है और तब से वो हेडपुल बनता है। सेवंथ वेरिएंट है Dogpool, जिसका नाम विल्सन है, जिसे एक कॉस्मेटिक कंपनी वाले एक्सपेरिमेंट के लिए उठा लेते हैं और बेचारे पर बहुत टॉर्चर करते हैं, जिसकी वजह से वो बहुत बदसूरत हो जाता है और ऑलमोस्ट मर ही जाता है, जिसके बाद वो साइंटिस्ट उसे कचरे में मरा हुआ समझकर फेंक देते हैं, लेकिन वो ज़िंदा था और उसमें हीलिंग फैक्टर आ गया था। लेकिन उसके बदसूरत होने की वजह से उस बेचारे से सब नफरत करते हैं और उसे मारते हैं, लेकिन उसका हीलिंग फैक्टर देखकर उसे सर्कस वाले अपने साथ ले जाते हैं, जहां अचानक Deadpool उसे लेने आ जाता है। एट्थ वेरिएंट है यंग बेबी Deadpool, जिसका ओरिजिन कुछ खास नहीं बताया गया, बट ये बिल्कुल वैसा है जैसे अल्टीमेट स्पाइडरमैन में पीटर पार्कर के छोटे छोटे वर्जन थे, I mean Funko Pop style वाले। नाइन्थ है वेनम पुल, जो खुद Deadpool ही था, जिस पर सिम्बियोइड चढ़ गया था और बाद में ये इविल Deadpool कॉर्प्स का मेंबर बन गया था। टेंथ वेरिएंट है Deadpool king of the underworld. इसे थानोस की तरह लेडी डेथ से बहुत प्यार था, लेकिन हीलिंग फैक्टर की वजह से ये डेथ से कभी नहीं मिल पाया। लेकिन Deadpool दी एंड की इवेंट्स में ये वाला Deadpool मेफिस्टो से डील करता है और ये मरकर लेडी डेथ को मिल जाता है, लेकिन उसके बाद ये अंडरवर्ल्ड में जाकर वहां का किंग बन जाता है और लेडी डेथ के साथ रहता है। और सबसे लास्ट वेरिएंट है DEATH MASK, जो डॉक्टर डूम और Deadpool का मिक्स है। एक्चुअली मिस्टर फैंटास्टिक इसके ब्रेन से ब्रेन ट्यूमर को निकाल देता है, जिससे ये बहुत इंटेलिजेंट हो जाता है, जिसके बाद ये क्रिमिनल एम्पायर बनाता है और डॉक्टर डूम को मार देता है और उसका मास्क डाल लेता है और बाद में ये मेफिस्टो से डील कर कर अर्थ पर मॉन्स्टर्स लेकर आता है और ये सबसे हरामी वाला वर्जन है। तो ये था उन सभी वेरिएंट्स का ओरिजिन जो मूवी में हो सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.